हेलो दोस्तों, मैं माला Manu ki sweetgarden में आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, हमारे हर सिंगार के प्लांट में कंटिन्यू फ्लावर आ रहे हैं। बहुत ज़्यादा गर्मी होने के कारण फ्लावर थोड़े से कम हो गए हैं, लेकिन प्रत्येक दिन इसमें फ्लावर आते हैं। हमारे प्लांट भी देखिए कितने ज़्यादा हेल्दी हैं, सारे लीव इसके कितने अच्छे हैं, बहुत ज़्यादा ग्रीन लग रहे हैं, लेकिन इसमें भी कुछ समस्या आ गई है दोस्तों। इसके पत्ते जो हैं, कुछ पत्ते जो पत्ते मरोड़ वाली समस्या आ गई है। देखिए इसके पत्ते किस तरह से मुड़ गए हैं। तो इस तरह की समस्या आपके भी प्लांट में आते होंगे। देखिए हमारे बैगन के प्लांट में कितने सारे बैगन लगे हुए हैं, लेकिन इसके भी जो पत्ते हैं वो नीचे से पीले हो रहे हैं। तो कभी-कभी तो बहुत ज़्यादा पानी डालने से भी हो जाता है या कम पानी डालने से भी पत्ते पीले होते हैं दोस्तों। यहाँ देखिए हिबिस्कस के प्लांट में बहुत सारे फ्लावर खिले हुए हैं, प्लांट भी बहुत ज़्यादा हेल्दी है, लेकिन इसके भी एक दो पत्ते पीले हो रहे हैं दोस्तों। तो इसका कारण कैल्शियम का भी होता है दोस्तों। हमारे प्लांट में जब कैल्शियम की कमी हो जाती है तो ये समस्या आते हैं। हमारे गुलाब के प्लांट में देखिए कितने सारे फ्लावर खिले हुए हैं, बहुत सारे इसमें कलियां हैं और इसके लीव देखिए कितने अच्छे हैं, लेकिन एक दो लीव में इसमें भी इंसेक्ट और फंगस का अटैक हो गया है। तो इस लीव को हटा दिया है हमने। जो भी लीव में फंगस या किसी भी तरह की समस्या हो उस पत्ते को आप वहीं से तोड़ करके हटा दें। इसके भी पत्ते पीले हो रहे हैं। बल्ब वाले हमारे प्लांट हैं, इसके भी देखिए लीव पीले हो गए हैं। तो पानी की समस्या से भी हो जाता है दोस्तों, और कैल्शियम मेन होता है। तो देखिए इसमें फंगस का अटैक भी हो गया है। मैं बहुत अच्छे से केयर करती हूँ, लेकिन आए दिन कुछ न कुछ हमारे प्लांट में कोई ना कोई समस्या आते रहते हैं दोस्तों। तो मैं इसका आपको घरेलू उपाय बताऊंगी। पत्ते भी पीले नहीं होंगे और फंगस और किसी भी तरह से इन्फेक्शन से भी बचाव होगा। देखिए ये दही है और ये बटर है दोस्तों। आप दोनों में से किसी भी चीज़ का छाछ लीजिए, उसे ही प्रयोग करना है दोस्तों। ये चार दिन पुराना हमारा छाछ है और जिसे हमने ढक करके रखा था। बहुत ज़्यादा ये खट्टा हो गया है तो मैं अपने प्लांट के लिए इसे यूज करूँगी। इसमें बहुत ज़्यादा कैल्शियम, पोटेशियम, विटामिन ट्वेल्व और सोडियम पाया जाता है, जो हमारे प्लांट के लिए बहुत ही बढ़िया होता है। हमारे प्लांट के स्टेम को बहुत ज़्यादा मजबूत करता है। जिस तरह हमारे हड्डी को कैल्शियम बहुत ज़्यादा मजबूत करता है, उसी तरह हमारे प्लांट के स्टेम को भी हम ये जो दही का छाछ है और जो बटर का छाछ है, दोनों का एक ही काम है दोस्तों। हमारे प्लांट के लिए बहुत ज़्यादा बढ़िया होता है। तो जितना मैं छाछ ली हूँ उसे जस्ट चार गुना इसमें प्लेन पानी में मिलाऊंगी दोस्तों, और इसे अच्छी तरह से मैं इसमें छान लूँगी। इसमें जो बटर है वो नहीं होना चाहिए। बटर आने से हमारे प्लांट में चींटी और इंसेक्ट का अटैक हो जाता है दोस्तों। तो इस तरह से हमें बहुत अच्छे तरह से इसे छान लेना है और अपने प्लांट में इसे ही अप्लाई करना है। ज़्यादातर अपने घर के घरेलू जो चीज़ होते हैं उसे ही अपने प्लांट में यूज कीजिए दोस्तों, उससे ही हमारे बहुत सारे समस्या दूर हो जाते हैं। ज़रूरी नहीं है कि हम बाज़ार से कोई fertilizer लाएँ, जो पेस्टिसाइड है, जो बहुत ज़्यादा हार्ड होते हैं हमारे प्लांट के लिए, उसे नहीं यूज करना चाहिए, उसे अवॉइड कीजिए और ऑर्गेनिक चीज़ का ही ज़्यादा यूज कीजिए। तो देखिए मैं इसे ऊपर लाई हूँ और दो लीटर का ये हमारा बाल्टी है, इसमें मैं दो मग और पानी डाल दी हूँ और इसे मैं अपने प्लांट में डालूँगी। तो इस तरह से जो घोल आप तैयार करते हैं और जो प्लांट में डालते हैं, उससे हमारे प्लांट बहुत ज़्यादा हेल्दी हो जाते हैं दोस्तों। इससे हमारे प्लांट में जितने भी तरह की समस्याएँ कैल्शियम पोटेशियम का, वो इससे कमी दूर हो जाता है और हमारे प्लांट में बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग होता है। आप फ्लावर वाले प्लांट में भी बहुत अच्छे से दे सकते हैं और जितने फ्रूट वाले प्लांट हैं उसमें भी आप इसे दीजिए, तो इससे हमारे प्लांट में बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है और इसमें कैल्शियम प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, इसीलिए हमारे प्लांट को इसे देना बहुत ज़रूरी होता है। हर आपके पास यदि हर पंद्रह दिन में उपलब्ध हो जाता है तो इसे डाल दीजिए, नहीं तो एक महीना में आप ज़रूर इसे यूज कीजिए दोस्तों। यदि ये नहीं हो तो आपके पास कच्चा दूध हो, उसे भी आप पानी में मिला करके इस तरह से डाल सकते हैं, तो आपके प्लांट बहुत ज़्यादा हेल्दी रहेंगे दोस्तों। आउटडोर इंडोर सभी तरह के प्लांट के लिए ये बहुत अच्छे होते हैं दोस्तों। करी पत्ता के लिए ये वरदान से कम नहीं है दोस्तों। करी पत्ता में डालने से इसके जो लीव होते हैं वो बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट हो जाते हैं और बहुत ज़्यादा घने भी हो जाते हैं दोस्तों। तो करी पत्ता के प्लांट आपके गार्डन में है तो उस पर आप पंद्रह दिन में एक बार इसे अप्लाई कीजिए, तब देखिए कि इसका प्लांट कितना ज़्यादा अच्छा हो जाएगा और इसके पत्ते भी बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट हो जाएंगे। यहाँ हमारा मोगरा का प्लांट है, मैं मोगरे के प्लांट में भी पंद्रह दिन में एक बार इसे स्प्रे कर देती हूँ। तो देखिए मोगरा के प्लांट में कितने सारे फ्लावर हैं और फ्लावर भी बहुत अच्छे साइज में हो रहे हैं दोस्तों। फिर मिलती हूँ, बाय बाय।